Welcome to smart PCB service. तो दोस्तों, आज की वीडियो में हम रिपेयर करने वाले हैं ई ज़ीरो का एरर, जो हमारे पास है मैगमेट का फाइव स्टार का पीसीबी। इसके अंदर जो है वो एक्सटेंशन बार लगता है और इसके अंदर जो है वो outdoor motor, DC fan motor इसके अंदर जो है वो आती है। सबसे पहले जो हम इसे लाइन और न्यूट्रल देंगे और तो यहाँ पर इसके अंदर हमने कोई भी कंप्रेसर और इसका कम्युनिकेशन का वायर भी कनेक्ट नहीं किया है। हमने जो इसको ऐसे वो लाइन और न्यूट्रल दिया है। तो आप देख पाएंगे तो ये वन टाइम का जो ब्लिंकिंग है इसके अंदर वो आ रहा है। स्टेप बाय स्टेप कैसे प्रोग्रामर के अंदर हमें जो है वो हमारा EEPROM ic वो लगाना है, इसके अंदर इस वीडियो के अंदर आपको पूरी डिटेल जो है वो मिलने वाली है। और उसके अंदर जो आपको है कैसे आईसी लगाना है, आईसी का क्या नाम है, सॉफ्टवेयर को है वो कैसे यूज़ करना है, कैसे इसको प्रोग्राम करना है, वो सारा आपको इस वीडियो में मिलने वाला है। अगर आपने नया नया कोर्स किया है, जहाँ आप कोर्स करने वाले हैं, जहाँ फिर आपने अपना प्रोग्रामर ख़रीदना है और अपने जो काम को है आगे बढ़ाना है, तो उसके लिए आपको प्रोग्रामर की जो ज़रूरत है वो पड़ने वाली है और उसको कैसे यूज़ करना है, क्योंकि फ्यूचर में आपको जो है इसकी ज़रूरत पड़ने वाली है। तो आप वीडियो को पूरा देखें और आपको हर एक स्टेप वैसे ही फॉलो करना है। तो इस वीडियो में अब मैं आपको पूरी डिटेल बताने वाला हूँ कि आईसी के अंदर हमें पिन की आईसी है उसको कैसे लगाना है और जो हमारी सोलह पिन की आईसी है उसको कैसे लगाना है। तो चलिए अब जो है सबसे पहले हम आईसी को जो है हमारे प्रोग्रामर में लगाते हैं कि इसको कैसे लगाया जाता है। उसके बाद जो है हम जो है इसको प्रोग्राम करेंगे और इसके अंदर जो है वो नई आईसी लगा के इसके एरर को हम सॉल्व करेंगे। यहाँ पर है हमारा प्रोग्रामर, तो ये हमारा जो है वो प्रोग्रामर है। इसके साथ में जो है वो आपको मिलती है एक ये वाली डाटा केबल और एक ये वाली जो है वीजीए केबल जो है हमें इसके साथ में मिलती है। और इसके साथ जो है वो हमें दो मिलती हैं SOP8 shocket. तो हमें जो है वो EEPROM program करने के लिए जो हमारे सभी तरह के जो EEPROM ic है वो इससे जो है प्रोग्राम हो जाते हैं। तो हम इसी का जो है आज यूज़ करने वाले हैं। दोस्तों सबसे पहले जो है हमें जो है इसके अंदर वो आईसी लगानी है, लेकिन अगर वो आईसी हमें कैसे लगानी है तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इसके यहाँ पे सिंबल बना हुआ है। अगर हमारी आठ पिन की आईसी है तो हमारी एक नंबर पिन जो है यहाँ है और हमें इस नीचे लगानी है हमारी आईसी। अगर हमारे पास बड़ी पिन है सोलह पिन की तो हमें जो है पूरी इसके ऊपर लगा देनी है। तो इसके ऊपर हम डायरेक्ट आईसी तो हमारी लगेगी नहीं, तो उसके लिए हमें ये साथ में SHOCKET मिलता है। तो इस SHOCKET के अंदर जो है वो हम आईसी को लगाने वाले हैं। आप इसे चाहे ऐसे लगा लें चाहे ऐसे लगा लें, लेकिन इसके अंदर लगाने के टाइम को हमको ध्यान रखना है कि हमारी जो आईसी की एक नंबर पिन है वो इस साइड में होनी चाहिए।
तो यहाँ पर मैंने जो है एक आईसी ले ली है, तो यहाँ पर है मेरे पास EEPROM ic और इसकी जो एक नंबर पिन है, तो मैं जो है इसको ऐसे लगाने वाला हूँ। और इस SHOCKET को जो है हमें नीचे की तरफ प्रेस करना है। ये SHOCKET को जो है इस नीचे की तरफ जब हम प्रेस करेंगे तो ऐसे इसके अंदर आईसी जो है वो इंसर्ट हो जाती है। तो हमें जो है इसको ऐसे पहले दबा लेना है, उसके बाद आईसी को उठाना है और इसके अंदर प्रॉपर आईसी को जो है एकदम प्रॉपर आपको जो है बिल्कुल सीधा रखना है और सभी पिनें जो हैं वो अच्छे से टाइट होनी चाहिए, जैसा कि आप देख सकते हैं। और इस आईसी की जो एक नंबर पिन है वो इस साइड में है। तो अब हम जो है इसे लगाएंगे अपने प्रोग्रामर में। तो इसे लगाने के लिए सबसे पहले आपको जो है इस लीवर को ऊपर उठाना है और हमारी आईसी की पिन है वो इस साइड आनी चाहिए। तो हमें एकदम लास्ट में इसको ऐसे लगा के और इस लीवर को जो है वो अच्छे से टाइट कर देना है ऐसे। और अगर देखेंगे तो हमारी आईसी एकदम प्रॉपर से इसके अंदर लग चुकी है। इसके साथ में हमें मिलती है यूएसबी केबल, तो इसे जो हमारे साथ में इसे कनेक्ट कर लेना है और इसके बाद हमें इसे अपने लैपटॉप के साथ कनेक्ट करते हैं। जैसे ही आप इस यूएसबी को लैपटॉप के साथ में कनेक्ट करेंगे तो इसके अंदर जो है वो लाइट आनी चाहिए। तो यानी हमारी आईसी जो है वो हमारा प्रोग्रामर है वो हमारे मॉनिटर के साथ में कनेक्ट हो चुका है। तो अब हम इसे करते हैं साइड में और चलते हैं लैपटॉप की स्क्रीन के ऊपर और इस आईसी को प्रोग्राम करते हैं। तो पहले जो हमें जो है इसका सॉफ्टवेयर ओपन करते हैं। इसका इंटरफेस आप देख सकते हैं कुछ ऐसा आता है और इसके बाद जो है ये ओपन हो जाएगा। तो आईसी हमने इसके अंदर लगा रखी है। तो अगर आपको आईसी का नंबर नहीं पता है और अगर आपकी आईसी सही से इसमें इंसर्ट हो गई है, उसको चेक करने के लिए आपको क्या करना है, आपको जो है यहाँ पर है स्मार्ट स्मार्ट आइडेंटिटी पे आपको जो है वो क्लिक करना है। तो ऑटोमेटिक जो है आईसी वो आपकी डिटेक्ट कर लेगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि हमारे पास जो है चौबीस जीरो फोर जो है EEPROM ic है। ठीक है, हमें इसे ओके कर देना है। तो इसने वैसे ऑलरेडी सेलेक्ट कर ली है। सबसे पहले हम इस आईसी को रीड करेंगे। वैसे रीड करेंगे तो इसके अंदर ये चिप जो है हमने नहीं लगाई है तो ये बिल्कुल खाली है। तो यहाँ पर आप देखेंगे तो नोटिफिकेशन आ गया है कि दिस चिप इज़ एम्प्टी।
तो ठीक है, अब जो है हम इसे प्रोग्राम करेंगे तो आपको प्रोग्राम कैसे करना है? प्रोग्राम करने के लिए आपको सबसे पहले जाना है ओपन के अंदर। ओपन के अंदर यहाँ पर हमने फ़ाइल रखी है, उस फाइल को जाके हम सेलेक्ट करेंगे। और एक चीज़ मैं आपको यहाँ पे और दिखाना चाहता हूँ मैं नहीं, तो चलिए यहाँ पर एक चीज़ और देख लेते हैं। यहाँ पर है बफर। तो बफर में हमें क्या होता है, तो हम जो इसके अंदर डाटा होता है उसे देख सकते हैं। तो यहाँ पर देखेंगे तो एफ एफ है, कोई भी डाटा नहीं है, ये बिल्कुल चिप खाली है। चौबीस से जीरो फोर का वन पॉइंट सेवन इसका जो मॉडल है। तो आप जिस नाम से याद रखना चाहते हैं उसी नाम से इसको सेव कर लें ताकि आपको प्रोग्राम ढूंढने में आसानी हो। तो मैं इसे यहाँ से सेलेक्ट करूँगा और यहाँ से इसे करूँगा ओपन। दोस्तों हमारी फ़ाइल जो है वो सेलेक्ट हो चुकी है। तो अगर हम बफर में जाके देखेंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं तो हेक्स कोड जो है वो आ चुके हैं। तो हमें इसे प्रोग्राम करने के लिए क्लिक लिए जो हमें जो है वो यहाँ पे क्लिक कर देना है राइट के ऊपर। जैसे ही आप राइट के ऊपर क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे नीचे प्रोसेसिंग हुई और ये आईसी जो है वो प्रोग्राम हो गई। अगर आपको किसी का प्रोग्राम सेव करना है तो ऐसे ही आप इसमें आईसी लगा के और इसको आप रीड के ऊपर क्लिक करेंगे तो आपकी जो आईसी का जो है वो यहाँ पर सेव हो जाएगी फ़ाइल। अगर आपको किसी दूसरे पीसीबी से आईसी निकाल के प्रोग्राम चाहिए तो ऐसे आप जो इस प्रोग्राम को सेव करके रख सकते हैं। तो बफर में तो हमने यहाँ देख ही लिया, तो हमारे जो कोड है यहाँ पर एक्स कोड जो है वो आ चुके हैं, तो हमारी आईसी जो है वो प्रोग्राम हो चुकी है। अब हम तो मैं दोस्तों मैंने जो है पुरानी वाली आईसी को तो यहाँ पर वो निकाल दिया था। अब जो हम जो है इसके अंदर वो एक नए आईसी जो हमने प्रोग्राम की है उसको लगाने वाले हैं। इसकी एक से चार नंबर की जो पिन होती है ये सारी की सारी पिनें जो है वो ग्राउंड होती हैं। तो आपको जो इसकी एक नंबर पिन जो है उसको दोस्तों अगर आपको पीसीबी के अंदर हर तरह के एरर को रिमूव करना है तो आपके पास जो है वो हर तरह के टूल्स जो है अवेलेबल होने चाहिए। शुरू में अगर आप नए हैं तो इसके बगैर भी जो आपका काम है वो चल सकता है। तो जिस दिन आप थोड़े पैसे कमाने लग जाओ तो उसके बाद जो है आप एक प्रोग्रामर ले सकते हैं, क्योंकि बहुत ही कम पीसीबी के अंदर जो है वो प्रोग्राम करने की ज़रूरत पड़ती है। लेकिन मैं जहाँ तक कहूँगा इसका होना ज़रूरी है, लेकिन अगर आपको आपने नया नया स्टार्टअप किया है तो शुरू में आपको लेने की ज़रूरत नहीं है, आप कुछ पैसा अर्न करने के बाद भी जो है इसे ले सकते हैं। तो सिंपली हम जो है इसे पीसीबी को ऑन करेंगे और देखेंगे कि हमारा जो ब्लिंकिंग का एरर है वो सही हुआ या नहीं। तो इसके अंदर लाइन और न्यूट्रल लगाएंगे। इसके बाद अगर सब कुछ सही हुआ तो ये पीसीबी सेंसर का एरर देगा।
सप्लाई यहाँ पर जो है वो ऑन हो चुकी है और फ़िलहाल अभी तक तो कोई एरर आया नहीं है इसके अंदर। तो इतनी देर के अंदर जो है वो हमारा एरर आ जाना चाहिए था। अब जो है ये किसी सेंसर का एरर देगा। तो आप देख सकते हैं कि इसके अंदर जो है वो कोई और एरर है, क्योंकि इसके अंदर जो है हमने सेंसर कोई भी सेंसर नहीं लगाया। तो यानी हमारा ई ज़ीरो का जो एरर था वो सॉल्व हो चुका है।